जय मां डाट काली भक्तों, आज का जो वीडियो है ये एक ऐसा राज खोलने वाला वीडियो है जिसमें मैं आपको जानकारी दूंगा समस्त भक्तों के सवाल के आधार पर कि मुझसे पूछा जाता है, गुरुजी कुछ खास विशेषताएं बताएं, क्या संकेत है, ऐसा बार-बार हमारे साथ क्यों हो रहा है और कुछ ना कुछ ऐसा लग रहा है कि कोई एनर्जी है, कोई चीज़ है जो बार-बार हमें कुछ संकेत देने की कोशिश कर रही है। हो सकता है ये यूनिवर्स हो, ये संसार हो, ये प्रकृति हो जो हमें कुछ बताने की कोशिश करे, या आपकी ईष्ट, आपकी कुलदेवी, कुल देवता या पितृ हो जो आपको कुछ संकेत देना चाह रहे हो और आप समझ ही नहीं पा रहे हो। ये संकेत शुभ भी हो सकते हैं, अशुभकारी भी हो सकते हैं, पर कैसे पहचाना जाए। और आज की जो टैगलाइन है, आप टैगलाइन पढ़ के समझ जाओगे आपके क्या सवाल का जवाब देने वाला हूं कि हर रात अचानक 3 से 5 बजे के बीच अगर आपकी नींद खुलती है तो समझ जाए कि कहीं ना कहीं कोई शक्ति है, कोई भगवान है, कोई इष्ट है, कोई कुल देवी, कुल देवता या पितृ है जो आपको कुछ संकेत देने की कोशिश कर रहे हैं। समस्त सवालों के जवाब आज इस वीडियो के माध्यम से आपको दिए जाएंगे। आप लोगों ने कुछ नहीं सोचना, कुछ टेंशन नहीं लेनी है। जो आपके मन में कंफ्यूजन था इस बात को लेकर, उसका उत्तर इस वीडियो के माध्यम से आपको देने जा रहा हूं। आप लोगों से निवेदन है, वीडियो को पूरा सुनिए, समझिए, और अगर आपके किसी भी रिश्तेदार, आपके किसी अपने भाई बहन या किसी भी दोस्त के साथ जिसने आपसे ये जो चीज़ है ये साझा करिए, तो आप उसको उत्तर के रूप में या तो ये वीडियो शेयर कीजिए या तो ये जानकारी उसके साथ शेयर कीजिए। उससे पहले मैं आपको जानकारी दूं कि हर रात अचानक 3 से 5 के बीच में अगर नींद खुलती है तो क्या संकेत होते हैं। मैं आप लोगों से हमेशा की तरह निवेदन करना चाहूंगा, अगर आप भी पर्सनली जुड़ के मुझसे कोई पर्सनल कंसल्टेशन लेना चाहते हैं, आप चाहते हैं आप किसी प्रॉब्लम में फंसे पड़े हो, किसी संकट बाधा में हो और आपको निवारण नहीं मिल रहा है, आप ऑनलाइन अपॉइंटमेंट लेके मेरे साथ बात कर सकते हो। उसके लिए आपने क्या करना है, आप मेरे यूट्यूब चैनल का नाम नीचे देख रहे हैं, Officialdevibhagwatishakti के नाम से, ठीक इसी नाम से मेरा इंस्टाग्राम प्रोफाइल भी और फेसबुक प्रोफाइल भी है। वहाँ मैसेज बॉक्स पे जाके आपने मुझे अपॉइंटमेंट लिखना है, एक चार्ज पे करके आपने मुझसे टाइम बुक करवाना है और उस निर्धारित समय पे दिए गए टाइम पे आपसे स्वयं मैं बात करूंगा, आपकी परेशानी को डिस्कस करके उसका समाधान आपको दूंगा ही दूंगा। अब आ जाते हैं आज की वीडियो पे। तो जैसा कि आज का टॉपिक है कि रात में 3 से अगर 5 बजे के बीच में, यानी कि सुबह हो जाती है, जिसे हम ब्रह्म मुहूर्त का समय भी कह सकते हैं, तो सुबह के 3 से 5 बजे के बीच में अगर आपकी बार-बार रोज नींद खुलती है और आप समय देखते हो तो 3 से 5 बजे के बीच में हो रहा होता है, तो इसका क्या संकेत है?
उत्तर के रूप में मैं आपको बता दूँ, अगर आपकी नींद एक ही समय पर रोज खुल रही है तो ये भगवान की तरफ से, आपके कुलदेवी कुलदेवता इष्टों की तरफ से, पितरों की तरफ से आपके लिए एक बहुत बड़ा संकेत है, इशारा है। ये उन लोगों के लिए नहीं है जिनकी डेली रूटीन के तहत नींद खुलती है, बल्कि ये बात उन लोगों पर लागू होती है जिनकी अचानक से या घबराकर या फिर किसी ना किसी कारण ये नींद जो खुलती है वो इसी समय पे खुलती है। यानी कि अगर आपका रूटीन है भाई मुझे सुबह 3 से 5 बजे के बीच में उठना है, आप अलार्म लगा रहे हो और तब उठ रहे हो, ये उनके लिए वीडियो नहीं है। ये उनके लिए वीडियो है जहाँ आप अपनी चैन की नींद ले रहे हो, चैन की सांस ले रहे हो और अचानक से आपकी नींद खुलती है, आप डरते हो, घबराते हो, या कोई स्वप्न आया और आप जाग गए, या आपको ऐसा आभास हुआ कि कोई आसपास है जो आपको जगा रहा है और कुछ बता रहा है और आपकी नींद खुलती है और आप समय देखते हो तो 3 से 5 बज रहे होते हैं। ऐसा होता है ना आपके साथ? कमेंट में जरूर बताइए कि हाँ मेरे साथ ऐसा होता है कि नहीं होता है। तो आप लोगों को बता दूँ, जिनकी भी अचानक से घबराकर या रोज इस समय पे नींद खुल जाती है, तो मान्यताओं के अनुसार यदि एक ही समय पर नींद खुलती है तो किसी खास बात का संकेत बताया जाता है। आप पर दैव्य शक्ति के कारण ये कृपा हो रही है, ये संकेत दिया जा रहा है। और साथ ही साथ रात में, यानी कि सुबह के, क्योंकि रात इसलिए कहा जा रहा है अंधेरे का समय है 3 से 5 बजे के बीच में, परंतु हम इसे ब्रह्म मुहूर्त का समय कहते हैं, जब सुबह के समय 3 से 5 बजे के बीच में हर दिन एक ही समय पर नींद खुलने का संकेत आपको मिल रहा है। और संकेत बता कहता है कि यदि आपकी नींद 3 से 5 बजे के बीच में अगर आपकी अक्सर खुलती है तो ये दुख की तरफ इशारा हो सकता है, शारीरिक कष्ट आपको मिल सकता है, साथ ही साथ आप पर नकारात्मक शक्तियां भी हावी हो सकती है। आपको जब भी ऐसा लगे, जैसे कुछ लोग नेगेटिव हो रखे हैं और उनकी नींद बार-बार इस समय पे खुल रही है, तो कहीं ना कहीं आपकी पॉजिटिव शक्तियां आपको जगाने की कोशिश करिए, भाई नेगेटिविटी है, नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव है और इसका आपको उपाय कर लेना चाहिए। उपाय क्या करना है, यदि आपकी नींद 3 से 5 बजे के बीच खुलती है तो गूगल की अग्नि के ऊपर धूप लगाकर, ध्यान रहे गूगल की अग्नि के ऊपर धूप लगाकर घर में आप धुआँ जरूर करो, ठीक है, रात में सोने से पहले, जिससे आपकी घर की जितनी भी नकारात्मक शक्तियां होंगी ना, उनका नाश हो जाएगा, वो खत्म हो जाएँगी। दूसरी चीज, यदि आपको 9 से 11 बजे के बीच में नींद नहीं आती है, अब ध्यान रखें, एक तो आपकी नींद खुल रही है और अब आपको नींद भी नहीं आ रही है, किस समय पे? 9 बजे से लेकर 11 बजे के बीच में रात को, तो इसका भी संकेत होता है। ये समय सोने का सबसे उत्तम समय माना जाता है, ठीक है। अब इस बीच यदि आपको नींद ना आए, हद से हद ज्यादा चिंता और तनाव का कारण हो सकता है। नॉर्मल लोग मेरे से सहमत होंगे जिनकी लाइफ में टेंशन चल रही होगी, तो ऑटोमेटिक आपको नींद आती नहीं है। आपके दिमाग में कई सारे एकदम थॉट्स चलते रहते हैं, चीज़ें चलती रहती हैं, क्या होगा, कैसे होगा, होगा भी कि नहीं होगा, कहीं ये ना हो जाए, कहीं वो ना हो जाए। और साथ ही साथ इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, भगवान का ध्यान करना चाहिए, अपनी इष्ट का ध्यान करना चाहिए कि भाई मेरे इष्ट देवी देवता मुझे इस चिंताओं से मुक्त करो और मुझे एक अच्छी नींद प्रदान करो। इसके अलावा आप चाहो तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप कर सकते हो या ओम भगवते वासुदेवाय नमः का जाप भी कर सकते हो, जैसा आपको सही लगे। ठीक है, इससे भी आपको नींद आ जाएगी। 11 बार, 21 बार, 51 बार, 108 बार आप सोने से पहले ओम भगवते वासुदेवाय नमः का जाप कीजिए, आप देखोगे आपको नींद आनी चालू हो जाएगी। यदि आपकी नींद 11 से 1 बजे के बीच में अचानक से खुल जाती है और इसमें क्या है, आप पवित्र मंत्रों का जाप करना चालू करें, परमात्मा का स्मरण करें। आप अंदर अपने अंदर इतनी अब मतलब क्षमा याचना लाए कि जो भी मैंने गलतियाँ करी हैं या जो भी भूल चूक हुई है उसके लिए मुझे क्षमा करो, और साथ ही साथ जो है दूसरों को भी मैं क्षमा करता हूँ, जो भी जिससे भी गलती हुई है मुझे कोई दुश्मनी नहीं पालनी, मुझे कोई गलत कार्य नहीं करना, है ना। यदि आपकी नींद 1 से लेकर 3 बजे के बीच में, जो मध्य रात्रि का समय होता है, उस बीच में खुलती है, तो ये जो समय है ये भी बहुत शक्तिशाली समय कहलाता है। इस दौरान आपको अपनी इष्ट देव का स्मरण जरूर करना चाहिए। इसी दौरान तंत्र मंत्रों की क्रियाएँ संपन्न की जाती है। यदि आप इस दौरान भगवान को याद करते हैं तो आपकी सारी मुश्किलों का अंत हो सकता है। तो ये उनके लिए जिनकी 1 से 3 बजे के बीच में नींद खुल रही है, तो ये तंत्र मंत्र का समय है। हो सकता है कि कहीं ना कहीं कोई नेगेटिव इफेक्ट आपके ऊपर प्रभावी जो है वो साबित हो रहा होगा, या कोई छाती पे बैठ रहा है, कोई गला दबा रहा है और आपकी अचानक से नींद खुल जाए, तो नेगेटिविटी का समय है, तंत्र मंत्र का समय है। तो अपनी जो है, अपने जिस देवी देवता पे आप भरोसा करते हो उनका ध्यान कीजिए और ध्यान करने के बाद उनसे बोलिए कि भाई मुझे इन सभी मुश्किलों से मुक्त करो और इन सभी नकारात्मक ऊर्जाओं को ध्वस्त करके मुझे शक्तिशाली बनाओ। यदि आपकी नींद 3 बजे से लेकर 6 बजे के बीच में खुलती है तो ये भी एक दुर्लभ समय होता है, क्योंकि ये समय ऋषि मुनियों का समय होता है। इस दौरान संत पुरुष स्नान करते हैं और अपने साधना में लीन होते हैं। यदि आप इस दौरान भगवान से कुछ भी मांग लेते हैं तो आपकी इच्छा जरूर पूरी होती है। वहीं यदि मैं बात करूँ आपकी नींद जो है रोजाना अपने आप ही ऑटोमेटिक 5 बजे से लेकर 7 बजे के बीच में खुलती है सुबह के, तो ये तो सभी को पता है ये जागने का समय होता है और इस समय तक सबको उठ जाना चाहिए, अपना नित्य कर्म कर लेना चाहिए, दैनिक जीवन अपना जीने का प्रारंभ कर लेना चाहिए। परंतु ऐसा अचानक से हो तो इसका मतलब होता है आपके ऊपर नकारात्मक शक्ति का वास हो गया है।
आप नहाने के बाद अपने इष्ट देव को याद ज़रूर कीजिए, जिससे आपकी समस्या दूर हो जाएगी। ठीक है? तो इस ये जो समय है ना, पूरा समय है, आपको सोचो पवित्र समय पे आपको जो नेगेटिविटी है और नेगेटिव थॉट्स आपको परेशान करे पड़े हैं और ये उन लोगों के लिए वीडियो है जिन लोगों की जीवन में ऑलरेडी इतनी परेशानी चल रही है और वो जीवन में सिर्फ संकट, कष्ट और परेशानियां ही देख रहे हैं। और इन बीच में जैसे रात को 1 से 3 बजे के बीच में नींद खुली है, कभी 5 से 7 बजे के बीच में खुली है, 3 से 6 बजे, कोई पवित्र शक्ति है जो आपकी रक्षा कर रही है, सुरक्षा कर रही है और आपको किसी भी गलत चीज़ होने से पहले बचाना चाहती है, बताना चाहती है। तो ये संकेत आप समझिए और नेगेटिविटी है उसको हटाने के लिए आप पॉजिटिव चीज़ों का सहारा लीजिए, पूजा भक्ति का सहारा लीजिए। देखिए आपकी जितनी भी नेगेटिविटी है कुछ ही दिनों में वो समाप्त होने लग जाएगी और चीज़ों में बदलाव आने लग जाएगा। बाकी जिन लोगों के साथ चीज़ें अच्छी हो रही है तो उनके साथ तो अच्छी चीज़ें चल ही रही हैं और अच्छी चीज़ें आपकी हमेशा आपका भलाई करेंगी, अच्छा ही करेंगी। ये विश्वास के साथ आपने उस पूजा में अपनी पूरी पॉजिटिव एनर्जी लगानी है और अपना इष्ट का, अपनी कुल देवी कुल देवता पितरों का ध्यान करके उनको बोलना है, प्रार्थना करनी है दिल से कि भाई मेरे को इन परेशानियों से बचाओ। देखो आपको जल्दी रिजल्ट मिलेगा। और अगर आप भी चाहते हैं मैं ऐसी और वीडियोस बनाता रहूं, आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर ज़रूर करें, कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और दरबार से बने रहें। सभी भक्तों को जय माता दी, जय माँ डाटकाली।